जितने भी स्टूडेंट हैं, आप सभी स्टूडेंट के लिए इस वक्त की बहुत बड़ी खबर निकल कर आ रहा है कि छत्तीसगढ़ में आप सभी स्टूडेंट जो सी टेट का एग्ज़ाम जिनका क्वालिफाई नहीं है, आप सभी स्टूडेंट के लिए बहुत बड़ी अपडेट निकल कर आ रहा है। आप लोगों को बताना चाहता हूं कि माननीय श्री मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी ने जो है कुछ ही दिनों पहले यह ऐलान किया था कि छत्तीसगढ़ में जो है दस हज़ार टीचर के वैकेंसीज आप लोगों के लिए आने वाला है। तो टीचर भर्ती परीक्षा के लिए आपका जो है टेट एग्ज़ाम, जो टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट होता है, ये टेट एग्ज़ाम आपका जो है क्वालिफाई होना चाहिए। बिना टेट एग्ज़ाम क्वालिफाई किए आप जो है टीचर भर्ती परीक्षा के लिए एलिजिबल नहीं रहेंगे, आप टीचर भर्ती परीक्षा में सम्मिलित नहीं हो पाएंगे, आवेदन ही नहीं कर पाएंगे। ऐसे में एक तरह से देखा गया है कि जो स्टूडेंट जिनके पास टेट एग्ज़ाम्स क्वालिफाइड हैं, चाहे वो सी टेट एग्ज़ाम्स क्वालिफाइड हैं या फिर C TET exam, C TET होगा या फिर सी जी tet exam, दोनों में से एक एग्ज़ाम्स उनका क्वालिफाई है तो वो इसमें आसानी से आवेदन कर पाएंगे। लेकिन आप लोगों का क्या, आप लोगों के बारे में कौन सोचेगा जो दस हज़ार वैकेंसीज आप लोगों के लिए अभी टीचर भर्ती परीक्षा के लिए ऐलान कर दिया गया। अब इसके लिए अगर आप टेट एग्ज़ाम्स क्वालिफाइड नहीं हैं तो ऐसे में आप लोगों को निराशा होगा। और ये वैकेंसी सभी आप लोगों के लिए दस हज़ार वैकेंसीज निकला है, इसके लिए तो मुख्यमंत्री जी ने ऐलान किया, मतलब वैकेंसीज आप लोगों के लिए आएगा ही, मतलब आएगा, हंड्रेड परसेंट श्योर है। तो जिनका तो टेट एग्ज़ाम्स क्वालिफाई किया है उन स्टूडेंट के लिए तो अच्छी खुशखबरी है, लेकिन जो स्टूडेंट जिनका बीएड कंप्लीट है, ग्रेजुएशन कंप्लीट किए हैं, बीएड इसी वजह से करते हैं, और बीएड में लगभग आप लोगों ने साठ हज़ार रुपया, यदि आपका प्राइवेट कॉलेज से आपने बीएड कंप्लीट किया है तो लगभग साठ से सत्तर हज़ार रुपया आपका बीएड में जो है खर्च लगे होगा। दो साल आप लोगों ने पढ़ाई किया, कंपटीशन एग्ज़ाम्स को क्रैक किया बीएड का सीजी व्यापम में, तब जाकर आपका बीएड जो है कंप्लीट हुआ। और ऐसे में यदि आपका टेट एग्ज़ाम्स क्वालिफाइड नहीं है तो आप टीचर भर्ती परीक्षा के लिए एलिजिबल नहीं रहेंगे और आप इसमें फॉर्म ही फिलअप नहीं कर पाएंगे, तो शिक्षक आप जो है टीचर किस तरह से बन पाएंगे। तो आप सभी स्टूडेंट को इस वीडियो में बताना चाहता हूं कि आप सभी स्टूडेंट को परेशान होने की, घबराने की कोई भी बात नहीं है। आप सभी स्टूडेंट के जो भी स्टूडेंट का पूरा डाउट चल रहा था कि दस हज़ार वैकेंसीज आएगा और हम उसके लिए एलिजिबल नहीं रहेंगे, तो क्या छत्तीसगढ़ में एक बार फिर से टेट एग्ज़ाम्स होगा और उस एग्ज़ाम्स को क्वालिफाई करके क्या हम टीचर बन पाएंगे या फिर नहीं। तो आप ऐसे जो भी स्टूडेंट का कुछ भी डाउट्स है वो सभी डाउट्स आपका इस वीडियो में क्लियर होने वाला है। आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि आप लोगों को टीचर बनने के लिए टेट एग्ज़ाम्स क्वालिफाई होना कंपलसरी है। तो ऐसे में आप सभी स्टूडेंट के लिए अच्छी खबर निकल कर आ रहा है कि टेट एग्ज़ाम्स आपका जो है फिर से होगा, सी जी टेट एग्ज़ाम्स जो है आप लोगों के लिए जो है कंडक्ट कराया जाएगा, क्योंकि दस हज़ार वैकेंसीज आ रहा है और जिनका ही टेट एग्ज़ाम्स क्वालिफाइड है उनका ही सिलेक्शन होगा। तो ऐसे में जो दस हज़ार पोस्ट हैं उसके लिए तो ऐसा नहीं है कि छत्तीसगढ़ में पूरे के पूरे दस हज़ार स्टूडेंट का टेट एग्ज़ाम, चाहे वो सी टेट हो या S TET C G TET exams qualified हो, ऐसा नहीं है।
इतने मात्रा में टेट एग्ज़ाम्स किसी का क्वालिफाई नहीं है। तो ऐसे में आप सभी स्टूडेंट के लिए एक बहुत बड़ा फैक्टर है कि आप सभी स्टूडेंट के लिए अभी कुछ ही महीनों में इसके लिए जो है नोटिफिकेशन निकल कर आ जाएगा कि सी जी टेट के एग्ज़ाम्स के लिए आप जो है किस तरह से फॉर्म फिलअप कर सकते हैं, cg tet के एग्ज़ाम जो है आपका कब होगा और इसके लिए जो है नोटिफिकेशन जो है जारी कर दिया जाएगा। तो आप सभी स्टूडेंट जो है टेट एग्ज़ाम्स के लिए टेट एग्ज़ाम्स के प्रिपरेशन करने के लिए शुरू हो जाइए और टेट एग्ज़ाम्स के प्रिपरेशन जो है शुरू कर दीजिए। और जब आपका टेट एग्ज़ाम जो है क्वालिफाई हो जाएगा उसके बाद आप जो है टीचर भर्ती परीक्षा की तैयारी कर सकते हैं। और जिनका टीचर भर्ती परीक्षा के बारे में आप जो जानकारी पाना चाहते हैं और आपका यदि टेट एग्ज़ाम्स क्वालिफाइड हैं तो आप डायरेक्ट सीधा टीचर भर्ती परीक्षा एग्ज़ाम्स की जो है तैयारी कर सकते हैं, क्योंकि आप लोगों का टेट एग्ज़ाम्स क्वालिफाई है। और आप लोगों को एक और जानकारी देना चाहता हूँ कि अभी सी टेट का फॉर्म जो है फिलअप हो रहा है और इसका एग्ज़ाम जो है आप लोगों का दिसंबर में होता है। सी टेट मतलब कि सेंट्रल टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट है, ये आपका सेंट्रल लेवल का होता है और इसमें दो पेपर होते हैं आपके सी टेट में, paper one paper two. Paper one के शुल्क की बात करें तो जनरल और ओबीसी कैटेगरी वाले स्टूडेंट को पेपर वन के लिए आपको जो है बारह सौ रुपये का शुल्क लगेगा। पेपर टू के लिए वहीं आपको एक हज़ार का शुल्क पे करना पड़ेगा। वहीं यदि आप एससी और एसटी कैटेगरी में आते हैं तो यहाँ पर एससी और एसटी कैटेगरी वाले स्टूडेंट को पेपर वन के लिए छः सौ रुपये का शुल्क है। पेपर टू के लिए यहाँ पर पाँच सौ रुपये का शुल्क आपको जो है देना पड़ेगा, क्योंकि सी टेट के एग्ज़ाम में आपका दो पेपर होता है। आपको बताना चाहता हूँ कि एक बार यदि आपका सी टेट के एग्ज़ाम्स क्वालिफाई हो जाता है तो आपको ज़िंदगी भर के लिए आप मुक्त हो जाएंगे। आपको कभी भी जो है टेट एग्ज़ाम्स क्वालिफाई करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगा। इसलिए आप जो है सी टेट एग्ज़ाम्स के प्रिपरेशन जो है बहुत अच्छे से कर सकते हैं। हर साल जो है सी टेट का एग्ज़ाम जो है होता है और एक साल में आपका जो है एक बार होता है। पहले आपका सी टेट का एग्ज़ाम जो है एक साल में आपका दो बार होता था, लेकिन ये सी टेट एग्ज़ाम आप जो है आप इस बार से आपका हर बार जो है आपका एक साल में आयोजित होता है। तो आप सी टेट एग्ज़ाम से क्वालिफाई कर सकते हैं। एक ही बार आप क्वालिफाई कीजिए, उसके बाद आपको बार बार सी टेट एग्ज़ाम्स को टेट एग्ज़ाम्स को क्वालिफाई करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगा। और सी टेट का जो एग्ज़ाम होगा वो आपका सी बी टी होता है, यानी कि कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होता है। आपके कंप्यूटर्स में ही आपका जो है एग्ज़ाम्स लिया जाएगा, तो आपको ज़्यादा कुछ प्रॉब्लम्स नहीं होगा टेट एग्ज़ाम्स को क्वालिफाई करने में। तो टेट एग्ज़ाम्स को क्वालिफाई करने के लिए आप जो है एग्ज़ाम्स की तैयारी कर सकते हैं। वही बात करें दस हज़ार पोस्ट जो टीचर का भी आने वाला है वो कब तक आएगा और किस तरह से आपको तैयारी करना है, कैसे पढ़ाई करना है, कितने घंटे की आपको पढ़ाई करना चाहिए जिससे आप टीचर भर्ती परीक्षा में अच्छे से परफॉर्मेंस कर सकें और फॉर्म फिलअप कर सकते हैं और आसानी से आप आवेदन कर सकते हैं। तो आपको बताना चाहता हूँ कि टीचर के जो दस हज़ार वैकेंसीज आप लोगों के लिए ऐलान हुआ है कि माननीय श्री मुख्यमंत्री जी ने, भूपेश बघेल जी ने ऐलान किया कि दस हज़ार वैकेंसीज आप लोगों के लिए आने वाला है। तो ये वैकेंसीज की बात करें तो आप लोगों का नवंबर दिसंबर में इसके लिए जो है नोटिफिकेशन जारी होगा कि आप जो है कब से कौन से डेट से आपको आप जो है इसके लिए आवेदन कर सकते हैं और आवेदन करने के लास्ट डेट क्या है। और आपको बताना चाहता हूँ कि जो ये वैकेंसीज हैं टीचर के दस हज़ार वैकेंसीज, इसका एग्ज़ाम आप लोगों का लगभग 25 मार्च से 20 अप्रैल इन्हीं के बीच में होगा, यानी कि ये एग्ज़ाम्स आपका जो है 2023 में होगा, अभी जो है नहीं होगा। आपका जो है 2023 में ही आप लोगों को एग्ज़ाम्स जो है देखने को मिलेगा। तो जो भी स्टूडेंट एग्ज़ाम्स की तैयारी करना चाहते हैं, आप जो एग्ज़ाम्स की तैयारी कीजिए, आप लोगों के पास भरपूर टाइम है, एक अच्छा टाइम है और इस टाइम का जो है आप अच्छे से यूज़ कर सकते हैं और आप लोगों के लिए वैकेंसीज आने वाला है। तो आप जो है एग्ज़ाम्स की तैयारी स्टार्ट कर दीजिए ताकि आप लोगों का अच्छे से सिलेक्शन हो पाए और आप उसमें निपुण रहें और आपका सिलेक्शन हो जाएगा तो आपको बहुत ही अच्छा पैकेज सैलरी जो है आपको देखने को मिल जाएगा। तो तैयारी जो है शुरू कर दीजिए। और टीचर भर्ती परीक्षा के सिलेबस और एग्ज़ाम पैटर्न के बारे में बात करें तो डेढ़ सौ प्रश्न जो आपके एग्ज़ाम्स में जो है पूछे जाते हैं। प्रत्येक प्रश्न आपका एक अंक होगा, यानी कि डेढ़ सौ प्रश्न के लिए डेढ़ सौ क्वेश्चन जो है आपके एग्ज़ाम्स में रहेंगे। और इन सभी बुक का लिंक और जो टीचर भर्ती परीक्षा है उन सभी टीचर एग्ज़ाम्स को क्वालिफाई करने के लिए जो बुक लिस्ट लिस्ट चाहिए, जो बुक रिक्वायरमेंट रहता है, उन सभी बुक का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जहां से आप आसानी से बुक को परचेस कर सकते हैं, ऑर्डर कर सकते हैं और अपना पढ़ाई जो है स्टार्ट कर सकते हैं। तो आई होप जितने भी जानकारी मैंने आप सभी को टीचर भर्ती परीक्षा से रिलेटेड सभी जानकारी बताया, सभी जानकारी आप लोगों को पसंद आया हो। अगर जानकारी आप लोगों को पसंद आए प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन करके रख लीजिए ताकि जब भी मैं वीडियोस अपलोड करूँ आप लोगों को जानकारी और नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। तो प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, अपना प्यार और अपना सपोर्ट दिखाइए। इसी तरह से मेरे चैनल्स पर आप सभी को वीडियोस जो है मिल जाएंगे। सो थैंक यू आप सभी का।